बात करते दोस्तों आज के मुख्य समचार टूड़ ब्रेकिंग न्यूज, इंडिया न्यूज, हैडलाइंस और अप्डेट का वीडियो आच चुका है, कई तरह के मत अपन खबरें हैं, काम की खबरें हैं, एक के खबर आप लोगों के लिए सेलेक्ट करके लाई गई है, अचा बात कर लेते हैं, आज का ताजा खबर अपडेट, मुख्य समचार और बड़ी खबरों में पहले बड़ी खबर मोसम के जानकारी के साथ, वादा न्यूज टूड़ अपडेट में आप देख सकते हैं, देश बर में मांसूर का असर अब अंतिम पड़ाओं पर पहु अचा बड़ी खबर अपडेट में आज हैं, आज है दोस्तो 22 सितंबर 2019 और हमारे भारत में आज हम बेटी दीवस के रूप में मनाते हैं, जी हाँ, पीता और बेटी के इस खास रिस्ते को सेलेबरेट करने के लिए 22 सितंबर को बेटी दीवस यानि डोटर सिदे मनाय जा रहा है, अज बेटीयां हरक सित्र में आगे हैं और माता-पिता का नाम रोसन कर रही है, साथ ही हमारे देश का नाम भी रोसन कर रही है, दोस्तों कहते हैं बेटे तो भागे से होते हैं, पर बेटीयां सो भागे से होत तो दोस्तो बेटियां हमारे गर परिवार और अमारे देश के लिए सान है गोरव की बात है आज दोस्तो बेटी दिवस के आउसर पर एक लाइक तो यहाँ पर जुरूर बनता है अगले बड़ी खाबर अपडेट में आप देख सकते हैं यहाँ पर मोधी सरकार के और से तोफ के अलावा किसान भाई इस पोर्टल पर भुकान का स्टेटस भी चेक का सकते हैं आधार उतन्टिकेशन के जरिये खुद ही किसान इस पर रेजिस्टेशन कर पाएंगे प्रधान मंत्री किसान संबान निदी यूजना के तैत यहाँ पर तमाम जानकारियां उपलप्त की जा होगा यानि अब एनिवासी भारतिये तुरंत प्रभाव से अधार कार हसिल कर पाएंगे गेंदर सरकार ने एनिवासी भारतियों को ततकार अधार कार उपलप्त कराने के संबाद में अधिसूचना भी जारी कर दी है मोधी सरकार ने अब इनकी सुविदा के लिए बड़ा कदम उठाया है साथ एक लिए बड़ी खबर अपडेट देख सकते हैं जीस्टी रेजिस्टेशन के साथ जरूरी होगा अधरकार लिंक करना बेटक में सरकार ने दी मंजूरी देश के करवारियों को सुगा देटे व जीस्टी दर में हुई कटोती से जिन सेक्टर को फाइदा होगा उनमें होटल, रतन और अपुसन, रक्सा और वहन प्रमुख है इसके साथ ही बैठक में टूरिज्म को बड़ावा देने के लिए भी कई फैसले लिया गया है साथ ये अगले बड़ी खबर है अब समय से नह पर सालना आठ प्रतिशत का जीस्टी देना होगा तो पैंसन देने वाले बेंकू को इसला दी गई है निर्देश से उनके लिए साथ एकले बड़ी खबर आई है पंजाब को लेकर अब पढ़ाई के वक्त चुनाव डूटी नहीं करेंगे टीचर 65 साल के उम्मर में रिटा सकते हैं अगले बड़ी कबर अब्डेट सेवं तपे कमिशन में अबडेट देख सकते हैं सरकारिय करमचारियों को बड़ी रहात दी गई है अब चोट लगने और इन वजों से भी मिलेगी चुटी केंद्र के मोधी सरकार ने कंद्र करमचारियों के लिए चुट्टी लेन अगले बड़ी खबर आई है मोटर वहन कानून से जुड़ेगा आधार पैचान पत्र रवी संकर प्रशाद अगले बड़ी खबर अपडेट है हाउडी मोधी मेगा सो की दस प्रमुक बाते जहां पहली बार दोनों देशु के नेता एक साथ करेंगे संबोधित प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी, PM मोधी, अमेरिकी राष्टपती डोनाल टरंप संयोक्त रूप से हुष्टन में रविवार को यानि आज हाउडी मोधी रेली को संबोधित करेंगे जिसके लिए 50,000 से दिख भारतिय अमेरिक्यों ने रिजिस्टेशन कराया है वाइट आउस ने अधिकारेक रूप से 22 सितंबर को राष्टपती डोनाल टरंप के हुष्टन में भारतिय प्रवासी दोरा आईजित हाउडी मोधी करेक्रम में सामिल होने के पुष्टी की है तो यहाँ पर यह 10 प्रमुक बाते और अपडेट आप जान सकते हैं देख सकते हैं अगले बड़ी कबर का रूप काते हैं प्या मोधी को मिले 2750 तोपों में से 1400 तोफों के बोली लगी है 52,000 लोग बोली में सामिल हुए प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी के प्रसंसकों की तो देश और दुनिया में लंबी फैरिस्त है पर उन्हें मिले तोफों के मुरीद भी कम नहीं है इसका अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि प्या मोधी को मिले तोफों की निलामी के लिए हपते पर में 52,000 लोग बोली लगा चुके हैं दिल्ली के मोडन आर्ट गैलेरी में तोफों के प्रदेस्ट ने 3 अक्टूबर तक चलेगी साथ एगले बड़ी ख़बर अपडेट देख सकते हैं एक अक्टूबर से रोजमरा की ये चीज़ें होगी सस्ती और महेंगी जीहान वित्तमंत्री निर्मला सितारमन के अज्यक्सता में जीएस्टी काउंसिल की 37 वी बैठक में कई बड़े फैसले लिये गया है इस बैठक में कई चीज़ों से टेक्स का बोच कम किया गया है वहीं कुछ चीज़ों पर टेक्स बड़ा दिया गया है यानि मतलब साफ हो गया है एक अक्टूबर से अब कई प्रोड़क्ट महेंगे हो जाएंगे और कई प्रोडक्त जो वो सस्ते होने वाले हैं तो आप देख सकते हैं होटल में ठाड़ना हुआ सस्ता जिस्ट कांसिल के गोवा बेटक में सबसे बड़ी राहत जो है वोटल इंडेस्टी को मिली है इसके अलावा कुछ वीकल है वो सस्ते हुए हैं जिस्टी कांसिल ने 28% के जिस्टी के दाएरे में आने वाले 10 से 13 सिटो तक के पैट्रोल डिजल वानों पर सेज को गटा दिया है साथी 1200 सिस्टी के पैट्रोल वानों पर सेज की दर एक प्रतिश्यत और 1500 सिस्टी के डिजल वानों पर तीन प्रतिश्यत कर दिया है इसके अलावा सूकी इमिली जो है मेंगे कैफेन वाले प्रोडक्ट भी मेंगे हुए हैं तो ये कुछ खास अपडेट हैं अगली बड़ी खबर है दोस्तों देश की पहली प्राइवेट ट्रेन तेजस की किराई की गोशना दिली से लखनाओ जाने के लिए खाच काड़े होंगे 1280 रुपए लखनाओ और नई अगली बड़ी खबर अपडेट में आप देख सकते हैं दिली बोर्डर पर चल रहा किसानों का धरना खतम हो गया है सरकार ने मान ली है पांच मांगे 10 दिन बाद पी-म से मिलेंगे बारती किसान संग्ठन के बैनर तले अपनी मांगों के लिए दिली जाने वाले किसान भा दोगोंने बल से फिर वापसाएंगे साथ ये बड़ी खबर अपडेट में आप देख सकते हैं चंद्रियान 2 को लेकर नासा साइन्टिस्ट का कुलसा अब 17 अक्टूबर को विक्रम की मिलेगी सही जानकारी साथ चंद्रियान 2 को लेकर ने विक्रम लेंडर से संपर्क की खतम हो रही उमिदू के बीच चंद्रियान 2 को लेकर आया इस्रो प्रमु का बड़ा बयान नमबर ट्राइने मांगे सुजाव दूर संचार वीनियमक ने देश में मोबाइल नमबर जो वर्तमान में 10 अंक है उसकी जिगए 11 अंक किये जाने के बारे में लोगों के सुजाव अमत्रित किये हैं बरती आबादी के साथ दूर संचार कनेक्शन की मांक से निपटने की हो सकता है मोबाइल फोन के नमबर बदलने के बारे में ट्राइ वीचार कर रहा है और इस तरह से अपडेट चल रहे हैं अच्छा अगले बड़ी खबर अपडेट देख सकते हैं गाजियाबाद में तंदूर पर बेन पकड़े गए तो लगेगा पचास जारुपे तक का ज चल रहे हैं तो का सिलसला लगतार जारी है दोस्तों अगले बड़ी खबर है यूपी पुलिस दरोगा भरती 2019 को लेकर अक्टूबर में निकलेगी साई की 523 बरतियां इस तरह की खबर चल रही है गवर्मेंट जोब्स को लेकर अपडेट में साथ ये बड़ा अपडेट आ लगतार साथ दिनों तक कामकाज प्रभायूत होने का मेसेज भी चल रहा है वर्मेट पर एक संदेश चल रहा है कि हरताल के करण लगतार साथ दिनों तक बेंक कामकाज प्रभायूत होगा लेकिन फिलाल इस तरह की खबर नहीं आ रही है कुछ मेडिया रिपोर्स में भी सा कार्यवाग मुखे निया दिस रविंदर भट के पद चोड़ने के बाद से प्रभावि होगा। प्रस्ताव का अनुमोदन कर दिया है साथ ये बड़ी खाबर अपडेट गोल्ड प्राइस टूड़ी अपडेट में आप देख सकते हैं प्राइस टूडेट डीजल प्राइस टूडेट में देख सकते हैं सनिवार के अपडेट राजदानी दिल्ले में प्राइस टैतर रुपे 35 पैसे परति लेटर और डीजल चांसे टूड़ी तरपन पैसे परति लेटर हाँ अच्छा गले बड़ी खबर है जो सभी बैंक खातादार को के लिए बेहदी जरूरी है जान लेना भारति रिजल बैंक के ओर से नई नियम आ गए हैं यदि बैंक खातें से पैसा कर जाता है और ATM से नकदे नहीं मिलती है तो ऐसे मामलों में बैंक को टरंजेक्शन के पांच दिरों के भीतर ग्राक के खाते में पैसा जमा करना होगा Point of Sale औरादार आھई भुकतान से फैल transaction के लिए бिए 5 दिन का समाई तैक सेगा गया है Card से Card या फिर Card से भुकतान पर बिंगो के लिए 1 दिन का समाई तैक तैक स्चिमा के भीतर ग्राकों के खाते में रुपिया जमा नहीं करने पर जुर्माना भी तैक कर दिया है ट्रांजिक्शन फेल होने और ताइस समय स्यमा के भीतर भुकतान वापस जमा नहीं होने पर सम्मंदित बेंक राग को 100 रुपे रोजणा के इसाब से बेंक जुर्माना देगा तो यह ऐसे नए नियम बनाए हैं और यह नए नियम 15 अक्टूबर 2019 से लागो हो जाएंगे तो बारती स्टेट बैंक, पंजाम निसल बैंक, आईसे ऐसे केंडरा सभी बेंक खाता दारखों के लिए नियम जुरूरी होंगे तो दोस्तों कैसे लिए आपको एक खबरे कमेंड में जुरूर बताईएगा रूडब राकिंग नियूच इंडिया नियूच हरला है